हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं studyandothersactivities channel. आज हम rimjhim book पढ़ेंगे जो कि क्लास फर्स्ट की है हिंदी की। उसका पार्ट हम पढ़ेंगे 21। नाम है हलीम चला चाँद पर। अगर आपको हलीम चैप्टर चाहिए तो आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, और इससे पिछली जो चैप्टर्स हैं उसके अगर आपको video चाहिए तो वो एंड स्क्रीन, डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन दोनों पे मिल जाएंगे। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे इसके शब्दार्थ और क्वेश्चन आंसर। ठीक है, तो देखिए शब्द अर्थ, सोचा, सोचना मतलब क्या है, अपने दिमाग में विचार करना। ठीक है, अंधेरा, अंधेरा मीन्स क्या होता है, प्रकाश का अभाव। डर, डर यानी कि क्या होता है, भय। खुश, खुश मीन्स क्या होता है, प्रसन्न। लौट, लौट मीन्स होता है वापस आना। ठीक है, पहले आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम क्वेश्चन आंसर्स पे आते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, हलीम एक दिन कहाँ जाना चाहता था? तो आंसर क्या है, हलीम एक दिन चाँद पर जाना चाहता था। यही पढ़ा था ना हमने चैप्टर पे, अगर आपने चैप्टर पे ध्यान दिया है तो आपको पता होगा। ओके, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हलीम चाँद के पास किससे गया? हलीम चाँद के पास किससे गया था? रॉकेट से गया था। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, हलीम को चाँद पर क्या दिखाई दिया? तो क्या दिखाई दिया था हलीम को चाँद पर? गड्ढे और पहाड़ दिखाई दिए थे। तो आंसर क्या है, गड्ढे और बड़े-बड़े पहाड़ दिखाई दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हलीम ने चाँद पर पहुंचकर क्या सोचा? तो हलीम ने चाँद पर पहुंच के क्या सोचा होगा उसने? हलीम ने चाँद पर पहुंचकर सोचा यह भी कोई जगह है, क्योंकि वहां पे तो भाई कुछ था ही नहीं। ठीक है ना, यहाँ से वापस घर चल, चला जाए। हलीम ने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि ना ही उसको वहाँ पे पेड़ पौधे दिख रहे थे, ना ही वहाँ पे लोग दिख रहे थे। ठीक है, इसीलिए हलीम ने कहा चलो वापस चला जाए। तो ये था हमारे हलीम चला चाँद पे क्वेश्चन आंसर और शब्दार्थ। I hope मेरी video आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल रही होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.